Hello guys, welcome to DICS। आज हम बात करेंगे संडे साइंस के बारे में। आप सभी को पता होगा कि जो The Hindu है वो हर संडे एक डेडिकेटेड साइंस का पेज डालता है और वो यूपीएससी का सबसे फेवरेट पेज है, क्योंकि यूपीएससी यहाँ से हर साल तीन चार क्वेश्चन पूछ लेती है। तो अगर आपने एक साल का या तो फिर लीस्ट टू लीस्ट छह महीने का करंट अफेयर यहाँ से कर लिया है तो फिर आपकी लाइफ आसान है, सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएँगे। So that's why here I present detailed analysis of the science page of The Hindu newspaper. तो शुरू करें आज का कार्यक्रम। क्या बोलती है जनता? सबसे पहले ये एक ओवरव्यू है साइंस के पेज का, तो ये सारी चीजें हम कवर करेंगे। चलिए एक के बाद एक न्यूज़ देखते हैं। तो सबसे पहली जो हमारी न्यूज़ थी वो ऐसी थी कि अगर हमने हमारे फूड इनटेक में एक्स्ट्रा सॉल्ट को अगर रिड्यूस किया तो फिर जाके हमारे लिए लाइफ इजी हो सकती है। उसके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ओके, एंड यहाँ पे एक चीज़ स्टडी ने कही है कि जो हायर इनटेक ऑफ सॉल्ट है, it is directly linked up with the heart attacks, directly linked up with the heart failure, strokes and what not. तो यहाँ पे हम जो नॉर्मल हमारा फूड है उसके अंदर जो हम पकाने के लिए नमक यूज करते हैं उसके बारे में बात नहीं, बट जो ऊपर से डालते हैं हम एक्स्ट्रा नमक का यूज करते हैं, एक्स्ट्रा सॉल्टी चीजें खाते हैं, उसके बारे में उनको कहना है, राइट, कि जितना भी आप सॉल्ट को मिनिमम तरीके से यूज करोगे, और जो डब्ल्यू एच ओ की रिकमेंडेड लिमिट है वो है कि दिन का आपको पाँच ग्राम यूज करना चाहिए, और पाँच ग्राम से ज्यादा आपने यूज किया तो थोड़ा-थोड़ा आपके लिए नेगेटिव हो सकता है, राइट। और कभी-कभी यहाँ पे ऐसा भी देखा गया है कि कोई-कोई कंट्री में दस ग्राम से भी ज्यादा हमारा मीठे नमक का इंटेक रहता है। और स्पेशली अगर हम बात करें कि डैश डाइट, आपको पता होगा डैश डाइट क्या है, राइट। डैश डाइट में ऐसा कि dietary approach to stop hypertension, जो हमारे बॉडी के अंदर का हाइपरटेंशन होता है उसको स्टॉप करने के लिए what we use, we use DASH diet. और उसमें क्या-क्या चीजें आ सकती है, तो डैश डाइट की अगर हम बात करें तो उसमें फ्रूट्स आते हैं, वेजिटेबल्स आती है, लीन मीट आता है, पोल्ट्री आता है, नट्स आता है, होल ग्रेन आता है। ये जो क्या करेगा, जो saturated fat, cholesterol and sugar है उसके इंटेक को काफी ज्यादा रिड्यूस करता है। आप सभी को पता होगा कि जो हमारी शुगर है या तो फिर कोलेस्ट्रॉल है उसका हमें लेवल मेंटेन करके रखना पड़ेगा। एक लेवल से ज्यादा अगर उसका पहुँच गया तो फिर हमारे लिए वो हानिकारक है, राइट। और सॉल्ट क्यों जरूरी है हमारे लिए, उसको भी जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो सॉल्ट है वो हमें हमारी नर्वस सिस्टम है उसमें हेल्प करता है। फिर हमारे जितने मसल है, मसल के कॉन्ट्रैक्शन and relaxation. क्या क्या? कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन में हेल्प करता है। फिर उसके साथ साथ हमारे अंदर जो मिनरल बैलेंस है वो भी मेंटेन करने का हेल्प करता है। अगर गलती से नमक का काफी काफी ज्यादा लो लेवल हो गया तो फिर क्या-क्या हो सकता है, तो उसके सिम्टम्स क्या-क्या है? तो एक चीज है कि पहले ही आपको मसल में अंदर क्रैम्प आने चालू हो जाएँगे, राइट। उसके बाद क्या हो सकता है, नोजिया हो सकता है। नोजिया के साथ साथ वॉमिटिंग भी हो सकती है। It can lead to dizziness as well, right. और डिजीनेस के साथ साथ आपको स्ट्रोक लग सकता है and might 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 there are thin chances of death as well. So you have to careful about intake of salt. Okay, ये बात आपको समझ आ गई। अगर कुछ भी और डाउट है you can comment in the section, sorry you can comment in the comment section. Right. उसके बाद जो हमारा दूसरा न्यूज़ है वो कोविड के ऊपर है कि zero covid strategy of China, how China is doing zero covid strategy. इसमें ऐसा लिखा गया है कि जो चाइना है उसका जीरो कोविड स्ट्रेटजी में ऐसा है कि कोई भी एक भी बंदा जो इन्फेक्टेड होगा ना उसको हम कंट्री के अंदर नहीं रखेंगे, या तो उन सभी को, अगर उनकी एज जो भी हो, हेल्थ स्टेटस जो भी हो, उन सभी को स्ट्रिक्ट आइसोलेशन के अंदर रखेंगे और उनके आसपास होने वाले जितने भी लोग हैं जो भी उसके कांटेक्ट में आए हैं, होम और वर्क हो गया, उन सभी को हम सेग्रीगेट कर देंगे। तो इस प्रकार से वो ट्राई कर रहा है कि एक भी केस ना हो, राइट। बट पॉइंट ऐसा है कि जो भी चाइना ट्राई कर रहा है वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है। इंडिया के बारे में बात कर लीजिए, इंडिया ने जो भी अभी तक किया है, जो रैपिड वैक्सीनेशन है, तो हमारे वहाँ कोविड के केसेस रैपिडली स्लो हो गए हैं एंड कोविड अब एक डेथली डिसीज नहीं रहा है, ये एक अब नॉर्मल वायरल फ्लू जैसा हो गया है, राइट। तो चाइना में भी हो क्या रहा है, तो चाइना में वो ट्राई कर रहे हैं कि विद इन टू और थ्री वीक्स सभी को रैपिडली टेस्ट कर रहे हैं। देखिए, millions of people are continuing test, continuously tested, strict contact control है उसके अंदर, आइसोलेशन बहुत ही हैवी है, जो भी वहाँ पे जाता है उनको सेवन डे क्वारंटाइन के अंदर जाना पड़ता है और उस टाइम पे भी ज्यादा से ज्यादा वो टेस्ट ले रहे हैं। तो अभी वहाँ का जो रेजिम है ना वो कम्प्लीटली कैसा पुलिस रेजिम जैसा हो गया है, कि पुलिस स्टेट बन गया है। <clears throat> चाइना के बारे में आपको पता ही होगा कि वहाँ पे जो डेमोक्रेसी है वो डेमोक्रेसी किस टाइप की है। तो वहाँ पे शी भाई का राज चलता है, तो शी भाई मजे करेंगे इन सभी चीज़ों में, और जो भी गलती से इन्फेक्ट भी हो गया तो फिर उसको आइसोलेट कर देंगे और ट्राई करेंगे कि वो और जगह पे स्प्रेड ना करे, राइट। अभी तक अगर हम देखें वर्ल्ड के बारे में तो एटलीस्ट हमें त-, तीन से चार तो वेव आ ही गए हैं को-, कोरोना के। आपको भी पता होगा कि इंडिया में ऐसा हुआ है, बट इंडिया और अदर कंट्रीज ने क्या किया कि वैक्सीनेशन जो है वो हमने बहुत ही सॉलिड कर दिया था, और वैक्सीनेशन सॉलिड करने की वजह से धीरे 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 कोविड का जो लेवल है वो बहुत ही लो हो गया है। तो चाइना को इंडिया वगैरह से ये चीज़ सीखनी पड़ेगी। और फिर यहाँ पे उनकी एग्जिट प्लान के बारे में बात करी कि कैसे हम जीरो कोविड स्ट्रेटेजी ये है वो प्रॉपर ना करे, और थोड़ा ह्यूमेन अप्रोच से उनको ट्राई करें, हम मतलब बीमारी को हटाए, बीमार को ना हटाए, उसके बारे में बात की है। तो ये ऐसा तो प्रीलिम के लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट आपको एक केस स्टडी के बारे में हम देख सकते हैं कि कभी-कभी जो रेजीम है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाता है तो इतना हमारे लिए बेनिफिशियल ना भी हो, राइट। तो ये चाइना वाला न्यूज़ ऑफ न्यूज़ था। उसके बाद थर्ड जो मेजर न्यूज़ है, it is about increasing shelf life of stored blood. अब कोई भी ब्लड जब आप कलेक्ट करते हो तो वो 20-22 दिन तक सही रहता है, उसके बाद वो बिगड़ना चालू हो जाता है, राइट। और millions of blood units are discarded due to decline in quality during the storage. तो फिर उस टाइम के ये जो ब्लड लॉसेस हैं, जो भी हमारा ब्लड बैंक है उसके लॉसेस है, उसको कैसे हम कंट्रोल करेंगे, तो उसके बारे में ये नई एक टेक्नोलॉजी डेवलप करी है। वो किसके बारे में है? It is about nano fibre sheets. तो पहले हम देखते हैं ये ब्लड बिगड़ता कैसे है। तो ये जो ब्लड बिगड़ता है ना, उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल कौन है? तो उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है ये डैम्प्स, और डैम्प माने डैमेज एसोसिएटेड मॉलिक्यूलर पैटर्न। और ये जो है वो ब्लड सेल को डैमेज करती रहती है ड्यूरिंग द स्टोरेज टाइम। तो यहाँ पे हमें ये जो डैमेज कर रहे हैं वो सारे एलिमेंट को रिड्यूस करना पड़ेगा, राइट। और जो रिड्यूस करना है वो किसको रिड्यूस करना है? तो वो रिड्यूस हमें करना है एक्स्ट्रा सेल्यूलर कंपोनेंट्स को, कि जो ब्लड के अंदर प्रेजेंट रहते हैं और स्टोरेज के बाद वो धीरे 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 दूसरे सारे ब्लड को बिगाड़ना चालू कर देते हैं, क्योंकि ये जो है वो डैमेज कॉज करते हैं हमें। तो अगर ऐसा ब्लड बिगड़ता रहा, मिलियंस ऑफ यूनिट ब्लड बिगड़ता रहा, तो फिर ब्लड की शॉर्टेज हो सकती है। एंड यू नो कि ब्लड की रिक्वायरमेंट कितनी बढ़ती जाती है, specially in some severe cases, specially in accident. तो यहाँ भी, यहाँ पे जो क्वालिटी के बारे, सॉरी, यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहे हैं वो टेक्नोलॉजी है, it is about to reduce the shelf life of blood by 25%, मतलब 25% ये हम उसको लंबे टाइम तक सेव कर सकेंगे, राइट। तो यहाँ पे ऐसा ही है कि ये जो डैम्प कंपोनेंट्स है जो डैमेज कॉज करते हैं उनको हमें वहाँ से हटा देना है। वो हटाएँगे कैसे? तो ये जो डैम्प कंपोनेंट है ना वो आयनिकली चार्ज होता है। आयनिकली चार्ज मतलब या तो उनका पॉजिटिव ओरिएंटेशन होता है या तो फिर उनका नेगेटिव ओरिएंटेशन होता है। तो ये जो चार्ज अप रहते हैं तो हमें उनको एब्जॉर्ब कैसे करना है, तो उसके लिए ये जो साइंटिस्ट की टीम है उन्होंने क्या बनाया, नैनो फाइबर्स बनाया। ये जो नैनो फाइबर काम कैसे करता है, तो ये भी कैटायन एंड एनायन पॉलीमर से बना हुआ है। तो फिर क्या होगा कि जैसे ही पॉजिटिव वाला कोई आयन होगा तो वो नेगेटिव के साथ अटैच हो जाएगा, कोई नेगेटिव वाला है तो वो सीधा ही पॉजिटिव के साथ अटैच हो जाएगा। तो इस हिसाब से हम सारे सारे ये डैम्प है उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे और ब्लड को आगे बिगाड़ने से बंद कर देंगे। एंड ये जो टेक्निक है उनसे उनको एक सक्सेस मिली है अभी फिलहाल कि 42 डेज तक उन्होंने अच्छे से ब्लड को स्टोर करके रखा है, जैसे ही कि फ्रेशली कलेक्टेड ब्लड ना हो, इस हिसाब से उन्होंने स्टोर करके रखा है। बट अब जब ये प्रैक्टिस में आएगा तब हम देखेंगे कि इसका क्या है क्या नहीं। So let us wait and watch.
उसके बाद जो हमारे करंट अफेयर आते हैं वो स्नैपशॉट वाला है कि जो ना छोटा छोटा ट्रिवियल आता है। अभी ट्रिवियल में ऐसा है कि अगेन चाइना में हमारे होमिनिन फैमिली का एक स्कल पाया गया है। मे पॉसिबल कि वो skull belongs to Homo erectus जो होमो सेपियन के पहले थे। हमारी जो स्पीसीज है वो स्पीसीज का नाम क्या है? होमो सेपियंस। हम होमो सेपियन है, हमारे पहले होमो इरेक्टस थे, निएंडरथाल थे, राइट। तो ये जो है, और आप सभी ने होमो इरेक्टस का नाम शायद एक फेमस टीवी सीरीज में देखा होगा और उसका नाम है फ्रेंड्स। मुझे बताइए कि जो फ्रेंड्स है उसमें होमो इरेक्टस का नाम कहाँ पे आता है? और वहां पे भी एक साइंटिस्ट होता है, वो कौन सा साइंटिस्ट होता है? राइट, उसका नाम भी आप मुझे बताइए कि वो जो कैरेक्टर है वो कौन सा साइंटिस्ट है। उसका नाम कहीं ये पैलियो एंथ्रोपोलॉजिस्ट के आसपास से कुछ होगा, राइट। बताइए क्या हो सकता है, चलिए फटाफट कमेंट कीजिए, राइट। तो यहाँ पे जो न्यूज़ है उसमें ऐसा है कि ये जो हमें मिला है माइट पॉसिबल कि हमें ये प्री हिस्टोरिक टाइम के जो भी एविडेंसेस है उसको अच्छे से हमें और ज़्यादा स्टडी कर सके, उनके डीएनए के बारे में और ज़्यादा स्टडी कर सके, उनके पूरी फैमिली ट्री के बारे में और हमें ज़्यादा से स्टडी कर सके। सो we will see कि ये किस हिसाब से होगा, राइट। उसके बाद जो करंट अफेयर है it is about mega constellations sent by certain private companies जैसे कि SpaceX, Orion and so on and so forth. ये जो कॉन्स्टलेशन है वो इंटरनेट कॉन्स्टलेशंस है, मोस्टली इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए कॉन्स्टलेशन है या तो फिर नेविगेशन के लिए कॉन्स्टलेशन है। अगर हम इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया का एक कॉन्स्टलेशन है, उसका नाम है नाविक। तो आपको मुझे ये भी बताना पड़ेगा कि what does NavIC stands for, या तो फिर नाविक की यूटिलिटी क्या है। आपको कमेंट किए करनी है उसके बारे में कि what do you understand by NavIC, right. और नाविक के ऊपर से एमसीक्यू आ सकता है। तो यहाँ पे ये जो मेगा कॉन्स्टलेशन है उसमें एक केस स्टडी ऐसी दी गई है कि स्पेस एक्स का जो स्टारलिंक प्रोजेक्ट है, स्टारलिंक के अगर अंदर तीन से चार हजार जितने छोटे-छोटे सैटेलाइट वो लोअर अर्थ ऑर्बिट में डालते हैं। कहाँ पे डालेंगे वो? लोअर अर्थ ऑर्बिट में डालेंगे। और जो लोअर अर्थ ऑर्बिट है वो 200-300 किलोमीटर से लेके 1200-1500 किलोमीटर तक स्ट्रेच कर सकती है। और फिलहाल हमारे जितने ये इंटरनेट वाले हो या तो फिर छोटी-छोटी सर्विसेज वाले जो है वो सारे लोअर अर्थ ऑर्बिट में जा रहे हैं। इवन हमारा जो स्पेस एक्स है वो भी लोअर अर्थ ऑर्बिट में है, राइट। सॉरी, स्पेस एक्स नहीं, स्पेस सेंटर, कौन सा स्पेस सेंटर, वो भी लोअर अर्थ ऑर्बिट में है। तो ये जो साइंटिस्ट है या तो फिर यूएस की गवर्नमेंट है वो वरीड हो गई है कि अगर सारे लोग ये लोअर अर्थ ऑर्बिट में ही सब कुछ भेजते रहेंगे तो फिर जाके पूरा क्या होना चालू हो जाएगा, ये क्राउडिंग चालू हो जाएगा। क्या चालू हो जाएगा? क्राउडिंग हो जाएगा। और अगर कोई भी एक ऑर्बिट बहुत ही ज्यादा क्राउडिंग हो गई तो फिर उसके अंदर एक सिंड्रोम हो सकता है, उसका नाम है कैसलर सिंड्रोम। क्या नाम है उसका? Kessler syndrome. Kessler syndrome ये है कि अगर गलती से भी एक जो सैटेलाइट है उसका कोई फुर्चा टूट गया और ये जो फुर्चा दूसरे सैटेलाइट को टकरा रहा है, फिर वो फुर्चा तीसरे सैटेलाइट को टकरा, टकरा रहा है, तो इस हिसाब से पूरी एक चेन रिएक्शन बनेगी, तो जो सारे सारे सैटेलाइट्स हैं उन सभी को वो डैमेज करेगा। और ये जो चेन रिएक्शन वाले सिंड्रोम है उसका नाम क्या है? केसलर सिंड्रोम, राइट। अगर आपको एमसीक्यू में पूछा जाए कि what do you understand by Kessler syndrome और Kessler syndrome is associated with which phenomena और विच फील्ड ऑफ साइंस, तो हमें उसके बारे में भी थोड़ा कुछ नॉलेज होना चाहिए, राइट। तो ये जो यूएस है वो अपनी नेशनल एनवायरमेंट पॉलिसी एक्ट को अमेंड कर रहा है और ये जो सारे मेगा कॉन्स्टलेशन है जो रेडियो फ्रिक्वेंसी को, अ, तकलीफ कर सकते हैं या तो फिर एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन को तकलीफ में कर सकते हैं because of the congestion in orbit. कौन सी ऑर्बिट? लोअर अर्थ ऑर्बिट को। तो दैट्स वाई ये उनके ऊपर रेगुलेशन डालने की बात कर रहे हैं। क्लियर? आई होप सभी को ये भी चीज पता चल गई होगी, राइट। चलिए तो अब हम देखते हैं हमारा आज का लास्ट करंट अफेयर। और जो लास्ट करंट अफेयर है it is about minerals that are found in some meteorite in Somalia. तो मीटियोराइट पढ़ने से पहले आपके पास ये नॉलेज होना चाहिए कि व्हाट इज एस्टेरॉइड। फिर दूसरा ये नॉलेज होना चाहिए कि कौन मीटियो, मीटियोराइट है, कौन मीटियोराइट है, राइट। और फिर आता है मीटियोराइट। तो ये जो सोमालिया में फॉल हुआ वो क्या है? मीटियोराइट है। नाउ अब रिसर्चर ने एटलीस्ट टू टू थ्री नए मिनरल्स ढूंढ के लाए हैं। वो कहाँ पे लाए कि जो सोमालिया के अंदर ये आयन बेस्ड मीटियोराइट गिरा था वहां से वो ढूंढ के ले आए और उसके नाम ऐसे रखे हैं, जो वहाँ की जो टाउन है उसके ऊपर से डेडिकेटेड नाम रखे हैं। और ये जो मीटियोराइट है वो कितना वाइड था? वो दो मीटर वाइड था। और ये जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं उसका नाम क्या दिया गया है? नाइटफॉल दिया गया है, क्योंकि वो रात को गिरा था उस वजह से, राइट। तो ये जो मीटियोराइट है या तो फिर मीटियोराइट है, उनके बीच का डिफरेंस क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए। फिर ये जो यहाँ से नए-नए मिनरल्स मिल रहे हैं, नए-नए मेटल्स मिल रहे हैं, उसका हम कौन से फील्ड में यूज़ कर सकते हैं वो आपको पता होना चाहिए। फिर उसके साथ दूसरा एक जो इमर्जिंग न्यूज़ में चल रहा है वो है रेयर अर्थ मटेरियल। कौन सा? Rare earth material. So what are the uses of rare earth material? Rare earth material का सबसे बड़ा रिजर्व चाइना है कि नहीं है? Why China is so much dominating global supply chain? तो उसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। So anyway guys, that's it from our side. ये हमारा संडे का साइंस यहाँ पे खत्म होता है।
Welcome back guys, welcome to DICS।
चलिए तो आज के session Sunday science with Abhinav Shah में आप, आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि लास्ट संडे में क्या-क्या मेजर करंट अफेयर थी। आज जो है हम आज के संडे के बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो सबसे पहला न्यूज़ है इट इज़ अबाउट टीबी, जिसमें गवर्नमेंट ने निक्षय मित्र स्टार्ट किया है। क्या स्टार्ट किया है? निक्षय मित्र। और जो निक्षय मित्र है वो किसके लिए है? टीबी के लिए है। आप सभी को पता होगा कि जो टीबी का नाम जो हम हिंदी में बात करते हैं उसको हम क्षय कहते हैं, तो ये निक्षय है, राइट, जिसमें टीबी को एलिमिनेट करने की बात है। पहले हम जानकारी ले लेते कि क्या टीबी है। तो टीबी एक बैक्टीरिया से स्प्रेड होने वाला डिसीज है। किससे? बैक्टीरिया से स्प्रेड होने वाला डिसीज है। अब ये जो है वो स्प्रेड किस हिसाब से होता है? तो ये जो स्प्रेड है वो ह्यूमन ड्रॉपलेट्स, कौन से हम अगर कहीं पे छींक दिए, हमने कहीं पे, अ, खांसी कर दी या तो फिर कफिंग कर दिया, राइट, उसमें ये जो ड्रॉपलेट है वो हवा में सस्पेंडेड रहते हैं और फिर जाके एक पर्सन से दूसरे पर्सन, दूसरे पर्सन से तीसरे पर्सन में ये स्प्रेड होता रहता है, राइट। इस हिसाब से टीबी आगे बढ़ता रहता है। अब ये जब टीबी आगे बढ़ता रहता है तो सबसे पहले वो किसको इन्फेक्ट करता है? तो वो लंग्स को इन्फेक्ट करेगा। किसको? लंग्स को इन्फेक्ट करेगा। और जब ये इन्फेक्ट करेगा तब इसमें दो प्रकार के टीबी होते हैं। एक जो टीबी होता है उसको कहते हैं हम लेटेंट टीबी, जिसको इनएक्टिव टीबी भी कहा जाता है। और ये जो इनएक्टिव टीबी है जिसमें ये बैक्टीरिया कंप्लीटली इनएक्टिव रहता है और किसी भी प्रकार का सिम्टम्स नहीं दिखाते। और जो दूसरा है उसको कहते हैं हम एक्टिव टीबी। ये जो एक्टिव टीबी है वो एक्टिव टीबी हमें हर एक प्रकार के सिम्टम कॉज करता है, जैसे कि कफिंग हो गया, चेस्ट पेन हुआ, फिर उसके बाद आपको वेट लॉस भी फील हो सकता है, और साथ-साथ में आपका जो एपेटाइट है, मतलब आपकी जो हंगर है, वो भी सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हो सकती है। तो ये जो सारे किसके सिम्टम्स हैं? एक्टिव टीबी के सिम्टम्स हैं, जिसको हम डिसीज भी, टीबी डिसीज कहते हैं, राइट। और ये जो हमारा लेटेंट टीबी है, इनएक्टिव टीबी है, it can be converted into active TB अगर हमने प्रॉपरली केयर नहीं की, अगर हमने प्रॉपरली ट्रीटमेंट नहीं ली, ठीक है। और ये जो ट्रीटमेंट है उसके रिलेटेड अभी फिलहाल पब्लिक हेल्थ एक्सपीरियंस ने ऐसा दिखाया है कि टीबी और अंडर न्यूट्रिशन, इन दोनों की एक विशियस साइकिल बन जाती है कि जैसे कि पुअर न्यूट्रिशन से टीबी हो सकता है और टीबी की वजह से जो न्यूट्रिएंट रिजर्व हमारा है बॉडी के अंदर रहता है वो धीरे-धीरे डेप्लेट हो सकता है, मतलब वो एक्सेसिवली यूज होता रहेगा, राइट। तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, वापस से टीबी एग्रीवेट हो जाएगा और अंडर न्यूट्रिशन भी एग्रीवेट हो जाएगा, तो दोनों मिलके ही हमें परेशान करेंगे। और अगर आपने न्यूट्रिशन के ऊपर प्रॉपरली ध्यान दिया तो फिर आपकी जो मसल स्ट्रेंथ है वो बढ़ती जाएगी, क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ती जाएगी, रिकवरी के अंदर आपको एक अच्छा सा बूस्ट मिलेगा and eventually it will reduce the mortality. Mortality मतलब क्या, कि जो टीबी की वजह से यहाँ पे जितनी भी डेथ्स होने वाली है वो सडनली रिड्यूस हो जाएगी, राइट। और ये टीबी को एलिमिनेट करने के लिए गवर्नमेंट ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, उसका नाम है N T E P, national TB elimination programme. और उसमें 2018 में गवर्नमेंट ने ऐड किया निक्षय पोषण योजना, जिसके अंदर हम 500 रुपये, कितना? इसके अंदर हम 500 रुपये हर मंथ टीबी पेशेंट को डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, मतलब सीधे ही उनके बैंक अकाउंट में कर देंगे, राइट। उनको कैश कहीं से लेने नहीं जानी पड़ेगी, उनके बैंक, बैंक अकाउंट में ही हो जाएगा। और ये जो भी टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम है उन सभी में क्या ज़रूरी है? पीपल अवेयरनेस। क्या ज़रूरी है? पीपल अवेयरनेस तो ज़रूरी है, और उसके साथ-साथ पीपल का एक्टिव पार्टिसिपेशन भी चाहिए। क्या चाहिए? एक्टिव पार्टिसिपेशन, जिसको हम क्या बोलते हैं? जन भागीदारी, राइट। क्या नाम है इसका? जन भागीदारी। और जन भागीदारी में बेस्ट अगर हमें एग्जाम्पल देखना है तो हमारी हिस्ट्री ऐसा कहती है कि इंडिया ने small pox and polio eradication में सबसे बड़ा किसने रोल प्ले किया? क्या गवर्नमेंट ने रोल प्ले किया? नहीं। क्या कोई एनजीओ ने रोल प्ले किया? नहीं। बट इसमें किसने रोल प्ले किया? पीपल, आम जनता, आप और मेरे तरह जो भी जनता है उन सभी ने यहाँ पे रोल प्ले किया है, राइट। तो ये टीबी के अंतर्गत अभी फिलहाल जो गवर्नमेंट ने निक्षय मित्र करके इनिशिएटिव चालू किया है, उसके अंदर क्या है कि ये जो निक्षय मित्र रहेंगे वो एक प्रकार के वॉलंटियर्स रहेंगे। क्या होंगे वो? वॉलंटियर्स रहेंगे जो क्या बढ़ाएँगे? जन भागीदारी बढ़ाने का ट्राई करेंगे। और वो जो वॉलंटियर है वो कोई आप और मैं जैसे इंडिविजुअल भी हो सकते हैं, कोई एनजीओ हो सकता है, कोऑपरेटिव सोसाइटी हो सकती है, और even it can be political parties as well. तो कल को मोदी जी को ऐसा लग जाए कि भाई हाँ चलो इलेक्शन विलेक्शन अभी कम है तो कुछ थोड़ा समाज का भी काम कर लेते हैं, तो वो भी एक निक्षय मित्र बन सकते हैं। और इस हिसाब से फिलहाल रजिस्ट्रेशन चालू हुए सिर्फ 3 महीने हुए हैं, उसमें हमें कितने वॉलंटियर्स मिल गए हैं? 52,000 जितने वॉलंटियर्स मिल गए हैं। तो ये हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी बात है। ओके, आई होप आपको ये करंट अफेयर क्लियर हो गया होगा। So please read more about TB और हमारा जो टीबी मुक्त अभियान है वो किस हिसाब से आगे प्रोसीड कर रहा है। उसके बाद हमारी जो दूसरी न्यूज़ है इट इज़ अबाउट एनीमिया। और फिलहाल आप सभी को पता होगा कि एनीमिया के बारे में हम बात करते ही रहते हैं। उसमें मेजर फोकस हमारा किसके ऊपर रहता है? या तो चिल्ड्रन के ऊपर रहता है या तो विमेन के ऊपर रहता है, और स्पेशली लैक्टेटिंग विमेन या तो फिर women those are near pregnancy और जो फर्टिलिटी एज उनकी रहती है उसके बारे में हम बात करते हैं। But what about man?
हम मैन के बारे में तो बात ही नहीं करते और उसको तो इग्नोर ही करते जाते हैं। तो यहाँ पे जो स्टडी दिखाई गई है कि रूरल में ये जो एनीमिया का आयरन डेफिशिएंसी की वजह से जो होने वाला कॉज है वो बहुत ही बढ़ता जा रहा है, राइट। तो इसमें ऐसा दिखाया गया है कि एक ग्लोबल हेल्थ ने हाईलाइट किया है कि nearly 1 in a 4 man, age group कितनी, 15 से 54, वो सारे एनीमिक है, उसमें माइल्ड मॉडरेट सीवियर हो सकते हैं। बट रिसेंटली ऐसा कहा गया है कि man are considered to have anaemia if haemoglobin concentration is less than 13 gram dissolved litre, right. ये जो आयरन डेफिशिएंसी है उसका मेन कॉज है, उसके साथ साथ विटामिन बी है, विटामिन ए है, वो भी सारे कॉजेस है। तो एच एच जो हमारा नया नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का फिफ्थ एडिशन रिलीज हुआ था, उसमें ऐसा दिखाया गया है कि जो man those who are living in a rural area experiences more TB compare to the man in a urban. अगर हम बात करें तो अगर अर्बन में 1 out of every 5 are anaemic, but जो रूरल है उसमें 3 out of 10 are anaemic, right. तो आप देख लीजिए कि नंबर तो 5 से 10 हो रहे हैं, बट एनीमिया है वो 1 से 2 होना चाहिए, उसके बदले 1 से 3 हो जाता है। 3 जो आदमी है वो एनीमिक है यहाँ पे, राइट। और उसमें भी ऐसा है कि जो जो अंडरवेट वाले हैं उसमें तो एनीमिया और ज्यादा है, फिर उसके साथ जिसका अल्कोहल कंजम्पशन ज्यादा है, स्मोकिंग कंजम्पशन ज्यादा है, उसमें भी एनीमिया ज्यादा हमें दिखाई दिया है, राइट। नाउ जो आयरन डेफिशिएंसी है वो तो एक मेजर कॉज है ही है, उसके साथ साथ दूसरे भी कॉजेस है। तो अगर हम सैंपल सर्वे ले ले कि 100% जो एनीमिक पेशेंट्स रहते हैं उसमें 33% जो है उसका सीधा रिलेशन किसके साथ होता है, आयरन डेफिशिएंसी के साथ। उसके बाद के जो दूसरे 33% है उसका किसके साथ होता है कि विटामिन बी एंड आयरन के साथ मिक्स होता है। फिर जो बाकी जो थर्ड रहे, वन थर्ड रहे, जो बाकी के 33% रहे उनमें हमें बिल्कुल ही पता नहीं चलता कि उनके कॉजेस क्या है। तो इस हिसाब से हमारा एनीमिया का सीन चलता रहता है। और आप वंडर कर रहे होंगे कि व्हाट इज एक्चुअली एनीमिया। तो एनीमिया जो है it is lack of healthy RBC. It is what? Lack of healthy RBC. और आरबीसी का काम क्या होता है कि वो हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन के साथ कैरी करते करते हर एक हमारे जो टिश्यूज है, हर एक हमारे सेल्स वगैरह है वहां पे पहुंचाती है। बट ये फिर पहुंचना बंद हो जाता है, तो जो इनफ ऑक्सीजन है वो कैरी नहीं होता। और जब इनफ ऑक्सीजन कैरी नहीं होता तो फिर क्या-क्या होना चालू हो जाता है, तो वीकनेस आएगी, स्किन आपकी पेल दिखेगी, इवन आपको धीरे-धीरे हेडेक भी स्टार्ट होना चालू हो जाएगा, फिर इर्रेगुलर हार्ट बीट भी एक्सपीरियंस हो सकती है। तो ये प्रकार के सिम्टम्स जो है वो मेजरली एनीमिया कवर करता है। और एनीमिया के अगर हम मोटे-मोटे पार्ट देखें तो इसमें अप्लास्टिक एमोनिया आता है, फिर आयरन डेफिशिएंसी वाला एमोनिया आता है, फिर सिकल सेल वाला एमोनिया आता है, राइट, एंड थैलेसेमिया प्रकार का भी एमोनिया होता है, राइट। और इसके लिए इंडिया ने क्या स्टार्ट किया है, तो इसके लिए इंडिया ने स्टार्ट किया है एनीमिया मुक्त भारत, एनीमिया मुक्त भारत। और एनीमिया मुक्त भारत के अंदर हमारी तीन मेजर इनिशिएटिव है, वो है कि एक वीकली फॉलिक एसिड सप्लीमेंट, दूसरा जो है वो है national iron plus initiative, national iron plus initiative, right. इसमें सभी को हम आयरन मैन बना देंगे। और जो थर्ड है वो क्या है, that is solid body sharp brain और शार्प माइंड इनिशिएटिव। तो अगर आपको ऐसे ट्रिवियल एमसीक्यू पूछा जाए कि solid brain sharp mind initiative is related to what, तो it is related to eradicate anaemia from India, right. पता चल गया आपको, आई होप आपको इसके बारे में काफ़ी सारी जानकारी मिली होगी। उसके बाद हेल्थ रिलेटेड ही दूसरी चीज़ ऐसी है कि अगर हम फिजिकल एक्टिविटी के अंदर शॉर्ट बर्स्ट मतलब ब्रिस्क रनिंग या तो फिर शॉर्ट स्प्रिंट मारना चालू कर देंगे तो फिर हमारी जो डेथ रिस्क है वो काफ़ी रिड्यूस हो सकती है, राइट। तो फिजिकल एक्टिविटी को हमें और ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, स्पेशली जो हमारी मॉडर्न एज है जिसमें हमारी फिजिकल एक्टिविटी धीरे-धीरे कम होती जा रही है, सामने ब्रेन की एक्टिविटी बढ़ती जा रही है, तो फिर वेट गेन है, कोलेस्ट्रॉल है, फैट एक्सेसिव होना, डायबिटीज़ है, वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो उसके लिए शॉर्ट बर्स्ट या तो फिर उसको स्प्रिंट कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? स्प्रिंट कहते हैं। जो भी यहाँ पे स्पोर्ट्समैन है उनको पता होगा कि what is sprinting. तो ये जो स्प्रिंट है, जो तुरंत ही अचानक स्पीड से भागना for a shorter, shorter length, तो ऐसी आपको करना, ऐसी कोई एक्सरसाइज आपको करनी पड़ेगी। अगर ऐसी एक्सरसाइज आपने करना चालू कर दिया तो फिर ये आपका जो हेल्थ रिस्क है या तो फिर डेथ रिस्क है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। और आपको पता होगा कि अभी धीरे-धीरे सारे एप्पल वॉचेस है, दूसरे वेरेबल है, वो सारे हम पहन के घूमते रहते हैं, कितने स्टेप्स हुए या तो फिर कितनी एनर्जी बर्न हुई, वो सब हमें कैलकुलेट करने में भी बहुत मज़ा आता है। वो तो मज़ा आता ही आता है, सोशल मीडिया पे उतना डालते हैं, तो कितने आप स्टेप्स चले वो सोशल मीडिया पे डालने से ब-, बेहतर है कि आप स्प्रिंट मार के सोशल मीडिया पे डालो। आप स्प्रिंट मारोगे तो इससे कोई और लोग इंस्पायर होंगे और, और भी स्प्रिंट मारेंगे। तो ऐसी एक छोटी सी क्लब बनानी चाहिए ताकि फिजिकली फिट क्लब बन सके। उसके बाद जो हमारा थर्ड मेजर करंट अफेयर है, इट इज अबाउट हॉर्नबिल। आपको पता होगा कि इंडिया ने जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी अज्यूम करी है, तो फिर उसका जो लोगो हमने जो अनवेल किया है वो रिसेंटली हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में अनवेल हुआ था। कहाँ पे? एक तो फैक्ट ये पता होना चाहिए कि हॉर्नबिल फेस्टिवल, फेस्टिवल होता कहाँ पे है, तो ये होता है नागालैंड में। और ये जो नागालैंड का हॉर्नबिल फेस्टिवल है तो उसके बारे में ये पूरा आर्टिकल कवर किया है उन्होंने। तो ये आपका जो एनवायरनमेंट है, ये भी कवर हो जाएगा, साइंस है वो भी कवर हो जाएगा, राइट। तो यहाँ से ध्यान से देखिए। नाउ हॉर्नबिल के बारे में थोड़ी बेसिक इंफॉर्मेशन ले लेते हैं कि हॉर्नबिल जो है वो कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो उसके जो मेजर हैबिटाट है वो एक है हिमालयन फुटहिल्स, दूसरा है नॉर्थ ईस्ट के फॉरेस्ट और तीसरा वेस्ट का वेस्टर्न घाट। ये तीनों में आपको पता होगा कि कॉमनली हमें कौन से टाइप के फॉरेस्ट मिल जाते हैं। तो यहाँ पे हमें रेन फॉरेस्ट भी मिलते हैं, साथ साथ में मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट भी मिलते हैं। और जो हॉर्नबिल है वो moist deciduous forest and rain forest, उन दोनों के बीच में स्विचिंग बैक करता रहता है, राइट। और जो ट्रिवियल नॉलेज में ऐसा दिया गया है कि अरुणाचल प्रदेश और केरला, उन दोनों ने अपने स्टेट बर्ड की तरह हॉर्नबिल को अपॉइंट किया है या तो फिर उसको मैस्कॉट बनाया गया है। एक यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कि जो मोनार्क बटरफ्लाई है वो मोनार्क बटरफ्लाई किसका स्टेट स्टेट बटरफ्लाई है, तो वो आंसर में जो स्टेट था वो आपको डालना था। तो ऐसे ट्रिवियल क्वेश्चन भी यूपीएससी पूछ सकती है। नाउ दूसरा यूपीएससी ने एलिफेंट के बारे में पिछले साल पूछा था कि एलिफेंट का जो काल्विंग पीरियड है वो क्या होता है, गेस्टेशन पीरियड है वो क्या होता है। तो यहाँ पे हम हॉर्नबिल के विंग स्पैन के बारे में भी जो इन्फॉर्मेशन है उसको भी याद रखेंगे कि विंग स्पैन जो उसका है वो कितना है, फाइव फीट जैसा है, राइट। तो ये इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। फिर उसके बाद बाद वो कहाँ पे स्पॉट हो सकते हैं या तो फिर उसके जो माइक्रो हैबिटाट है वो कौन से कौन से है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो राजाजी नेशनल पार्क में ये हॉर्नबिल मिल जाता है। फिर उसके साथ साथ जो हमारा इंडियन ग्रे हॉर्नबिल है वो एज सच पूरे इंडिया में मिल जाता है एक्सेप्ट थार डेजर्ट। वो थार डेजर्ट के अलावा हर एक जगह पे मिल जाता है। इवन वो अर्बन एरिया में भी पाया जाता है जिसका नाम है Theosophical Society Gardens in Chennai. अब थियोसॉफिकल सोसाइटी से आपको हिस्ट्री के बारे में कुछ लिंक पता होनी चाहिए, आपको एनी बेसेंट के बारे में पता होना चाहिए, मैडम ब्लावत्स्की के बारे में पता होना चाहिए, राइट। तो जो भी आपको थियोसॉफिकल सोसाइटी के बारे में पता है प्लीज आप कमेंट सेक्शन में उसका मेंशन कीजिए, तो हमें पता चलेगा कि आपका जीएस वन भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है, आपका फंडामेंटल भी यहाँ से स्ट्रांग मिल जाते हैं। नाउ ये जो हॉर्नबिल है वो किस प्रकार के ट्री प्रेफर करता है उसके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी है। तो ये जनरली टॉल ट्रीज को प्रेफर करता है जहां पे वो सेफली नेस्ट कर सकता है। नाउ ये ट्री और हॉर्नबिल के बीच में एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनती है जिसका नाम दिया गया है म्यूचुअलिज्म। अगर आपने स्टैंडर्ड ट्वेल्व की एनसीईआरटी पढ़ी है बायोलॉजी की तो आपको पता होगा कि ऐसे स्पीसीज इंटरेक्शन करके एक पूरा हेडिंग है और ऐसे बॉक्स दिया गया है और बॉक्स में स्पीसीज ए, स्पीसीज बी और फिर उनके बीच में जो रिएक्शन होता है वो यहाँ पे दिया गया है। तो अगर ये जो बात कर रहे हैं वो म्यूचुअलिज्म के बारे में बात कर रहे हैं, राइट। और जो म्यूचुअलिज्म है वो किस प्रकार का इंटरेक्शन है, ये प्लस प्लस प्रकार का इंटरेक्शन है। प्लस प्लस माने क्या कि यहाँ पे interacting party A, interacting party B, दोनों एक दूसरे से इंटरेक्शन के थ्रू मदद करते हैं, या तो फिर इंटरेक्शन के थ्रू दोनों एक दूसरे को बेनिफिट देते हैं। ये जो पॉजिटिव प्रकार का इंटरेक्शन है उसको क्या कहा जाता है? म्यूचुअलिज्म कहा जाता है। जैसे कि आपको ये Video पसंद आएगा, आप Video को Like करोगे और धीरे-धीरे हमारे भी व्यू बढ़ेंगे, हमारे भी वर्ड ऑफ माउथ स्प्रेड होता जाएगा, तो हमें भी फायदा है, आपको भी फायदा है। तो हमारा भी एक सिम्बायोटिक रिलेशन यहाँ पे बनना चाहिए और उसका नाम क्या है? म्यूचुअलिज्म। ये याद रखना। म्यूचुअलिज्म के अलावा दूसरे कौन से इंटरेक्शंस आते हैं? तो एक कोई कमेंसलिज्म आता है, कोई एमेंसलिज्म आता है, कोई पैरासिटिज्म आता है, कोई प्रीडेशन आता है, राइट। तो इस प्रकार की जो इंटरेक्शन है उसके बारे में आपको थोड़ा कुछ जानकारी होनी चाहिए। एंड then एक आता है कंपटीशन, जो यूपीएससी है ना कंपटीशन, इस हिसाब से वो भी आता है। Now mutualism के बारे में अगर हम बात करें तो म्यूचुअलिज्म में इसमें ऐसा है कि एक ये जो ट्री है वो हॉर्नबिल को सेफ हाउस प्रोवाइड करती है और उसके सामने जो ट्री को क्या मिलेगा, तो ट्री को मिलेगा सीड डिस्पर्जल। क्या मिलेगा? मिलेगा सीड डिस्पर्जल। तो hornbill plays a vital role in dispersing the seeds of certain trees, at least 80 about trees, जिसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल किसका दिया गया है, तो सिडार का दिया गया है कि अभी हॉर्नबिल की जो पॉपुलेशन है वो रिड्यूस होती पाई गई है हमें, और उसकी वजह से इसका सीड डिस्पर्जल है वो भी 90% जितना रिड्यूस हो गया है। तो आप देख सकते हैं कि म्यूचुअलिज्म यहाँ पे धीरे-धीरे एब्सेंट होता जा रहा है, तो फिर ये हॉर्नबिल है उनकी पॉपुलेशन भी कम होगी और ऐसे ट्री है जो हॉर्नबिल को नेस्ट देते हैं उसकी भी पॉपुलेशन रिड्यूस होती जाएगी। और ट्री की जो फ्रूटिंग सीजन है और हॉर्नबिल का रिप्रोडक्शन साइकिल, वो दोनों एक दूसरे के साथ कोइंसाइड करते हैं और उसके लिए एक जो ट्राइबल, अ, ट्राइबल से कह सकते हैं या तो फिर हमारा जो कल्चरल से है वो ऐसा आता है कि when the seed sprout the hornbills hatch, when the seeds sprout the hornbill hatch. तो यहाँ पे आपको कल्चरल इंटीग्रेशन भी पता चलेगा। तो हमारे जो बर्ड है, ट्रीज है, रिवर्स है, उन सभी का कहीं ना कहीं कल्चरल सिग्निफिकेंस है ही है। और ये जो पॉपुलेशन काउंट की अगर हम बात करें तो आपको लगेगा कि हाँ हॉर्नबिल की पॉपुलेशन कहाँ पे कम हुई है, सभी जगह पाई जाते हैं, बट उसका रीज़न ये है कि बर्ड्स आर लॉन्ग लिव्ड। तो फिर अगर आपने 10 साल के बाद भी काउंटिंग किया ना तो वो कुछ ना कुछ पॉपुलेशन उसमें दिखेगी ही। सो दैट्स वाई हॉर्नबिल की जो पॉपुलेशन रिडक्शन है वो एज सच दिखती नहीं है, बट अगर एक जनरेशन उनकी कम हो गई तो तुरंत ही दूसरी जनरेशन में बहुत ही ज्यादा इंपैक्ट आएगी। 40 साल के बाद वो सडनली क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में घुस जाएँगे। जैसे कि example helmeted hornbill of Sumatra and Borneo. कहाँ पे है ये Sumatra and Borneo? Please comment कीजिए कहाँ पे है। इंडिया के कुछ ईस्ट में है ये कंट्री और उसके अंदर ये दो बड़े आइलैंड है। ओके, और ये जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है वो किसने स्टेटस दिया है? ये स्टेटस दिया है आई you C N ने। किसने दिया है? आई यू सी एन ने। आई यू सी एन की दूसरी कौन सी कौन सी कैटेगरी आती है? प्लीज कमेंट कीजिए।
तो हमें पता चलेगा कि आपका ये भी जो इंटरनेशनल फंडामेंटल है वो भी क्लियर है। ना ये जो हॉर्नबिल है उसका क्यों हंटिंग होता है? क्योंकि उस ना हेलमेट लाइक कुछ उसके अंदर एक छोटा सा स्प्राउट जैसा निकलता है बाहर। वो कैसा होता है कि वो रेड आइवरी उसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रेड आइवरी, जो बहुत ही ज्यादा महँगा होता है और उसके अंदर कार्विंग वगैरह हो सकती है। तो हॉर्नबिल, हॉर्नबिल का हंटिंग भी होना चालू हो गया है और धीरे-धीरे जैसे ही हॉर्नबिल की पॉपुलेशन रिड्यूस होगी वैसे हमारे रेन फॉरेस्ट की ट्री के सीड डिस्पर्सल भी रिड्यूस हो गए। तो फिर ये जो कनेक्शन है वो हमें कुछ तोड़ना चाहिए, हॉर्नबिल को हमें बचाना चाहिए। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए, तो हमारे जो आज के दो लास्ट करंट अफेयर है वो बहुत ही छोटे-छोटे, मतलब एक प्रीलिम फैक्ट जैसा है कि एक में ऐसा पाया गया है कि ये जो मास्टोडॉन है उसका कुछ डीएनए सीक्वेंसिंग हुआ है। कहाँ पे हुआ है? ग्रीनलैंड में हुआ है। तो ये जो है वो ओल्डेस्ट एवर ऑब्टेन्ड डीएनए है जिसने रिकॉर्ड ब्रेक किया है। और ये जो कहाँ से पाया गया है? North eastern tip of Greenland. और जो ग्रीनलैंड है वो कहाँ पे है? कोई मुझे उसका लोकेशन बताएगा कि जो ग्रीनलैंड है वो कौन से कंट्री का पार्ट है? राइट, अच्छा अच्छा, वो है Greenland, it's called largest island, but वो कौन से कंट्री का पार्ट है वो आपको मुझे बताना पड़ेगा। राइट, और ये जो ग्रीनलैंड है एक टाइम पे अच्छा सा फॉरेस्टेड होगा, इसमें इस प्रकार के मास्टोडॉन जो वुली मामथ एंड एलिफेंट वही फैमिली से बिलोंग करते हैं वो यहाँ पे रहते थे। उसके साथ साथ रेनडियर भी यहाँ पे रहते थे जब ये बहुत ही ज़्यादा हेविली फॉरेस्टेड होगा तब, बट अभी फिलहाल वो एक्सटिंक्ट हो गए हैं। ये एच एच दस हजार से ग्यारह हजार साल पहले एक्सटिंक्ट हो गए। कितने? दस हजार से ग्यारह हजार साल पहले ही एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। तो अभी हमें एलिफेंट फैमिली जो ये पूरी है उसमें से सिर्फ हमें एलिफेंट ही दिखाई देते हैं। ये जो वुली मैमथ है या तो फिर मास्टोडन है वो सारे एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। ओके, तो आज का जो लास्ट करंट अफेयर है it is about managing nuclear waste and powering the space stations which are going to the dark area where there are very much thin thin chances of getting some kind of a solar light or some kind of a sunlight. तो यहाँ पे ऐसा है कि European Space Agency is developing certain batteries जिसके अंदर हम किसको यूज करेंगे, न्यूक्लियर वेस्ट को यूज करेंगे। जो आपका जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसमें एनर्जी प्रोड्यूस होने के बाद जो बचता है जिसका हम use as such energy creation में नहीं कर सकते, तो फिर वो हमारे लिए वेस्ट हो जाता है। और न्यूक्लियर वेस्ट है वो फिलहाल धीरे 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 हमारे लिए एक बढ़ती प्रॉब्लम है। वहाँ पे न्यूक्लियर वेस्ट का मैनेजमेंट कैसे करना, प्रॉपरली डिस्पोजल कैसे करना, that all are question for us right now. तो उसमें ये जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी के जितने साइंटिस्ट है वो क्या ट्राई कर रहे हैं, they are trying to develop some kind of a battery जिसके अंदर हम न्यूक्लियर वेस्ट को डाल सके। और उसमें फिलहाल जो एक्सपीरियंस चल रहा है, सॉरी एक्सपेरिमेंट चल रहा है, वो किसके ऊपर है, वो अमेरिसियम या अमेरिकियम 241 के ऊपर चल रहा है। ये जो अमेरिकियम 241 या अमेरिसियम 241 है वो एक रेडियो एक्टिव आइसोटोप है।
तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आता है कि सर व्हाट इज आइसोटोप? तो आइसोटोप के बारे में थोड़ी कुछ जानकारी ले लेते हैं। तो ये एक ही प्रकार का एलिमेंट होता है, बट उसके अंदर जो प्रोटॉन काउंट है वो सेम रहता है, सेम प्रोटॉन काउंट, बट जो न्यूट्रॉन काउंट है वो चेंज होता रहता है, राइट। तो उसको हम कैसे कहेंगे, वो एलिमेंट का आइसोटोप कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल जो यूरेनियम है, यूरेनियम है एक है 235 और जो यूरेनियम दूसरा है वो 238। तो ये जो 235, 238 है, that are the different neutron counts. अब न्यूट्रॉन काउंट अलग होने की वजह से इसको हम क्या कहते हैं, आइसोटोप कहते हैं of a single element. As such isotopes are of two kind. एक होता है स्टेबल आइसोटोप जो नॉन रेडियो एक्टिव होता है, दूसरा जो होता है वो अनस्टेबल आइसोटोप है जो क्या होता है, रेडियो एक्टिव होता है। और यहाँ पे जो हम अमेरिकियम या अमेरिसियम के बारे में बात कर रहे हैं, इट इज अनस्टेबल और रेडियो एक्टिव आइसोटोप जो हमें कहाँ से मिलता है, तो it is a by product of plutonium decay which are used in nuclear power station. और ये जो वेस्ट है उसको आज तक हमने कभी भी फ्यूल की तरह यूज नहीं किया है। तो आई होप ये जो यूरोनी-, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का जो प्रोग्राम है वो एक सक्सेसफुल हो जाए, और अगर सक्सेसफुल हो जाएगा तो हमें न्यूक्लियर वेस्ट मैनेजमेंट या तो फिर सॉलिड वेस्ट या रेडियो एक्टिव वेस्ट मैनेजमेंट में एक बड़ी ही उपलब्धि हासिल होगी। Right, that's it from our side. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Please share the video, subscribe our channel and spread the word of mouth. Thank you very much. Hello guys, welcome to DICS. आज हम बात करेंगे संडे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पेज के बारे में जो The Hindu हर संडे अपलोड करता है। राइट, तो हमने ऑलरेडी दो वीडियो अपलोड कर दिए हैं, please check out our channel. तो आज हम बात करेंगे हमारे तीसरे वीडियो के बारे में। जो तीसरा संडे है उसमें सबसे पहला जो करंट अफेयर है, it is about NASA set to conduct first global water survey from space. अब ये नासा ने क्या किया है कि स्पेस एक्स, आपको पता होगा कि स्पेस एक्स क्या है, वो इलॉन मस्क की कंपनी है। तो स्पेस एक्स के साथ मिलके नासा ने एक सैटेलाइट लॉन्च किया है। ये सैटेलाइट का नाम दिया गया है स्वॉट satellite, right. SWOT stands for surface water and ocean topography, right. और ये जो सर्वे पूरा होगा वो रडार सिस्टम से होगा, और जो रडार सिस्टम होती है उसके अंदर दो होता है, तो एक है एक्टिव सेंसिंग और दूसरा है पैसिव सेंसिंग। जो एक्टिव सेंसिंग है वो बेटर एडवांस है और जो पैसिव है वो उतना एडवांस नहीं है। तो आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस मालूम होना चाहिए। अगर नहीं मालूम है तो प्लीज सर्च कीजिए उसको, राइट। और अगर मालूम है तो please write it down in a comment section. We will be happy that कि आपको ये सारी चीजें पता है, राइट। तो यहाँ पे जो मेजर बात है वो ऐसी है कि अब तक जो भी बड़े-बड़े सर्वेज हुए हैं वो वाटर बेस्ड कभी नहीं हुए हैं। ये पहली बार हम वाटर बेस्ड सर्वे कर रहे हैं, <clears throat> राइट। नाउ जब ये हमारा जो पूरा प्लेनेट है 70% वाटर से घिरा हुआ है, तो उसके बारे में हमें जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। प्लस उसमें और क्या चीज़ें हम कर रहे हैं कि यहाँ पे जो क्लाइमेट चेंज की जितनी जितनी इम्पैक्ट आ रही है वो वाटर कैसे एब्जॉर्ब कर रहा है या तो फिर वाटर क्या-क्या उसके खिलाफ रिएक्शंस दे रहा है, उसकी भी स्टडी हम यहाँ पे करेंगे। अब ये जो सैटेलाइट उन्होंने भेजा है वो एसयूवी साइज का है, आपको पता होगा कि मेजर मेजर एसयूवी की साइज क्या होती है, तो उसके साइज का ये सैटेलाइट है जो सेवरल मंथ्स में पूरा पूरा डाटा इकट्ठा करेगा और फिर जाके एक पूरी सी कॉम्प्रहेंसिव स्टडी प्रिपेयर्ड होगी। और इसमें हम high definition detailed 90% of the globe को कवर करके एक पूरा सा एक एटलास जैसा मैप बनाएँगे, राइट। सो नासा के जो साइंटिस्ट है उनका ऐसा कहना है कि it is the first mission to observe the nearly all the water on the planet's surface. अभी हम यहाँ पे ग्राउंड वाटर के बारे में बात नहीं कर रहे, बट जो भी सरफेस के ऊपर पानी है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या-क्या चीज़ आ सकती है, तो यहाँ पे ग्लेशियर्स आ जाएँगे, फिर यहाँ पे लेक्स आ जाएँगे, आइस कैप्स आ जाएगी जैसे कि ग्रीनलैंड है, एंटार्क्टिका है, वो सारी चीज़ें आ जाएँगी, फिर रिवर्स वगैरह आ जाएँगे। तो ये जो सरफेस वाटर है उसकी कॉम्प्रहेंसिव स्टडी करेंगे। नाउ दूसरी एक चीज है कि जो मेजर थ्रस्ट दिया गया है वो किसके बारे में है, तो कि how oceans absorb atmospheric heat and carbon dioxide in a natural process. तो यहाँ पे ये चीज जाननी जरूरी है कि जो वाटर है उसका O2 and CO2 के साथ सीधा ही रिलेशन है। कैसे है कि जब जब वाटर वार्म होता है तब वो O2 को रिलीज करता है, सो डज CO2 को भी रिलीज करेगा। जब वाटर कोल्ड होता है या तो फिर कूल होता है तब वो O2 को और CO2 को एब्जॉर्ब करेगा, राइट। तो जितना वार्मर वाटर उतना ज़्यादा हमें ये CO2 और O2 हवा में रिलीज होता दिखेगा, और जितना कोल्डर वाटर उतना हमें एब्जॉर्ब होते दिखेगा। तो जितना ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है तो वाटर अपने अंदर का रहा हुआ जो CO2 है उसको भी हवा में एटमॉस्फेयर में छोड़ रहा है। सो यहाँ पे हमें डबल एज्ड दिक्कतें दिखेगी। एक तो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, हमारा जो फोसिल कंबशन है उसकी वजह से CO2 बढ़ रहा है, प्लस ये जो ओशंस है वो वार्मर होते जा रहे हैं तो वो भी CO2 release करेंगे, तो हमें ऐसे दुगना टू टाइम्स CO2 मिलना चालू हो जाएगा। एंड वाटर जो अभी तक का है उसमें से specially oceans, they are said to be the carbon sink of the nature और carbon sink of the world. But right now since it is warming too much, now they are converting into water source, so it is not a good thing. I hope आपको ये पता चला होगा। तो हमें आगे क्या करना पड़ेगा, तो ये जो भी हमारे एनालिसिस आते हैं, जो भी हमारे रिपोर्ट आते हैं, उससे हमें ट्राई करना है कि ग्लोबल वार्मिंग को हम स्लो डाउन कर ले और ग्लोबल वार्मिंग को जितना हो सके उतना रिस्ट्रिक्ट करें, ताकि हमारे जो ये ओशंस है वो हमारे लिए कार्बन सिंक बने, ना ही कार्बन सोर्स बने। Is it okay, clear? चलिए तो अब हम दूसरे करंट अफेयर की तरफ जाते हैं।
चलिए तो नेक्स्ट करंट अफेयर है, it is about banyan and peepal tree के genes. Now there has been done some genome sequencing of banyan and peepal tree from their leaf tissues. Now leaf tissues को उन्होंने उठा के जीनोम सीक्वेंसिंग किया है। तो IISER का कहना ऐसा है कि we have identified certain species जिनके जो लाइफ स्पान है वो बहुत ही लंबे होने चालू हो गए हैं। रीजन क्या है कि उसके अंदर multiple sign of adaptive evolution देखा गया है। क्या देखा गया है? Multiple signs of adaptive evolution. Now the question comes कि what is genome sequencing? अब genome sequencing is nothing but figuring out the order of, order of DNA nucleus. अब जो ये न्यूक्लियस होता है उसके अंदर क्या-क्या बेसिस रहते हैं, या तो फिर क्या-क्या दूसरे हार्मोन्स अंदर काम करते हैं, या क्रोमोसोम के पैर कैसे सिचुएशन उसके अंदर से है, वो सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। नाउ ये जो ह्यूमन जीनोम होता है, आपको पता होगा कि उसके अंदर 23 क्रोमोसोम पेयर होती है, राइट। और ये जो चीज़ है वो सारी हमें कैसे पता चलती है? ये जीन का प्रॉपरली प्रोफाइल, प्रोफाइलिंग करके। अब ये जो प्रोफाइलिंग है वो साइंटिस्ट ने किया, वो प्रोफाइलिंग से हमें क्या-क्या चीज़ें पता चली, चलिए वो देखते हैं। तो नाउ यहाँ पे ऐसा है कि the genes with multiple signs of adaptive evolution come about in response to population bottlenecks faced by both trees around 1 million years ago. तो उसमें ऐसा हुआ था कि इनका कहना ऐसा है कि जब जब कोई भी आप दो स्पीसीज को अलग कर देते हैं, उसके बीच में डिस्टेंस आ जाता है, तो उनके बीच में स्पेशिएशन होता है। मतलब एक जो है उसका कुछ अलग इवोल्यूशन होगा, ये जो है कुछ उसका भी अलग कुछ इवोल्यूशन होगा। और वो इवोल्यूशन में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है, तो इवोल्यूशन में ऐसा होता है कि जो हमारे हार्मोन्स है, ये जो प्लांट के हार्मोन्स है वो कोई सिग्नलिंग करना चालू कर देंगे, उसके अंदर सीक्वेंसेस के पाथवेज बनना चालू हो जाएँगे, राइट, को इवोल्यूशन चालू हो जाएगी, स्ट्रेस टॉलरेंस चालू हो जाएगी, राइट। ये सारी चीज़ें इन दोनों में हमें मिली है, ताकि उनसे क्या हुआ कि उनकी जो लाइफ स्पान है वो बढ़ती गई। क्यों लाइफ स्पान बढ़ी? क्योंकि उसका biotic factors and abiotic factors के खिलाफ उनके रिस्पॉन्सेस बढ़े। क्या बढ़ा? रिस्पॉन्सेस बढ़ा। नाउ ये रिस्पॉन्सेस कैसे कैसे होते हैं? तो हमें पता है कि चार प्रकार के रिस्पॉन्सेस होते हैं। तो एक होता है रेगुलेशन, दूसरा होता है माइग्रेशन, तीसरा होता है कॉन्फॉर्मिटी एंड चौथा होता है सस्पेंशन, राइट। चलिए मुझे ये बताइए कि चारों प्रकार के रिस्पॉन्सेस से आप क्या समझते हैं? क्या आपको उसकी डेफिनेशन प्रॉपर पता है? क्या आपको उसके एग्जाम्पल आपको प्रॉपर पता है? बिकॉज यूपीएससी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ सकती है और ये जो रिस्पॉन्सेस है वो हमें स्टैंडर्ड ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटी है बायोलॉजी की, उसके 13 टू 16 चैप्टर्स में मिल जाएगा। So please read about it. अगर नहीं है तो हमें बताइए, हम आपको उसकी भी पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे।
राइट। अब ये जो अडेप्टिव इवोल्यूशन है बनियन ट्री में जो पाई गई है उसमें क्या-क्या चीजें डेवलप हुई, तो एक तो कुछ रूट डेवलपमेंट प्रॉपर हुआ है, लीफ का फॉर्मेशन कुछ अलग हुआ है, उसके अंदर मेटाबॉलिज्म में चेंजेस आए हैं, and pollen tube and seed development में भी चेंजेस हमें देखने मिले हैं। तो ये सारे जो चेंजेस है वो लॉन्गर टर्म इवोल्यूशन से मिलते रहते हैं और specially towards the response to any kind of stress. और ये स्ट्रेस का जो रिस्पॉन्स होता है वो हमें चार तरीके का रिस्पॉन्स मिलता है जो अभी हमने डिस्कस किया। नाउ ये जो भी एमएसए जीन है जिसके अंदर इवोल्यूशन देखा गया है वो सारे ऐसा है कि जो टॉलरेंस बहुत ही ज़्यादा हाई दिखाते हैं। टॉलरेंस हाई दिखाते हैं तो ऑब्वियसली उनका जो लाइफ स्पान है वो बढ़ता जाएगा, उनकी जो एक्सपेक्टेंसी है लाइफ की वो भी बढ़ती जाएगी, right. So to survive in a tropical and sub tropical ecosystem as a keystone species. कैसे स्पीसीज अब ये बन गए हैं? Keystone species. Now keystone species ऐसे होते हैं कि इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर वेट और बायोमास, टू बी करेक्ट, जो उनका बायोमास होता है उससे उनका कोई लेन देना नहीं होता, बट उनकी पूरे इकोसिस्टम में जो इम्पैक्ट होती है ना वो बहुत ही ज्यादा होती है। जैसे कि समझ लीजिए आप हनी बीज, जो बीज की इम्पैक्ट है वो बहुत ही ज्यादा है, पॉलिनेशन में वो बहुत ही बड़ा रोल प्ले करती है। और अगर bees if they been extinct from the face of earth, ऐसा बोला जाता है कि अर्थ 3 से 4 साल में कंप्लीटली डेजर्टिक भी हो सकती है। तो ये जो है वो की स्टोन स्पीसीज कहलाए जाते हैं कि जिनकी इम्पैक्ट पूरी इकोसिस्टम में बहुत ही ज्यादा होती है, irrespective of their biomass, weight और नंबर, राइट। तो उनको कहेंगे हम की स्टोन स्पीसीज। अब ये जो की स्टोन स्पीसीज है वो धीरे-धीरे डेवलप करते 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 उनका स्ट्रेस टॉलरेंस बहुत ही बढ़िया बन गया है और उसकी वजह से उनका लाइफ स्पान भी मस्त हो गया है, राइट। नाउ दूसरे जो करंट अफेयर है वो हमारा ऐसा है कि animal extinction piling up since the industrial revolution. अब जो हमारा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चालू हुआ था वो कब चालू हुआ था? 1760s में चालू हुआ था। जाते जाते 1840 तक एक खत्म हुआ, फिर वहां से 1850 से दूसरा स्टार्ट होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होता है तब दूसरा खत्म हो जाता है, फिर सेवेंटीज से चालू होता है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक चलता है, और फिर फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अभी चल रहा है ऐसा लोग कहते हैं, राइट। अब ये जो एक्सटिंक्शन है वो किसका हो रहा है? तो स्पेशली एक्सटिंक्शन हो रहा है उन जिनका, उनको कहा जाता है फॉरेस्ट ड्वेलिंग एनिमल्स, कि जिन, जिनकी पूरी जीवन निर्वाह किसके ऊपर डिपेंडेंट है? फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंडेंट है। नाउ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से क्या होना चालू हुआ? पॉल्यूशन होना चालू हुआ। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से दूसरी चीज़ क्या चालू हुई? तो उनका जो लैंड था, फॉरेस्ट का लैंड था, वो डाइवर्ट करके हम अर्बनाइजेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए यूज़ कर रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो उनकी वजह से उनका जो एक्सटिंक्शन रेट है वो particularly over a time particularly बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है, और स्पेशली किसमें? एम्फीबियंस में ऐसा देखा गया है।
And it has direct relation with the deforestation, right. तो अब जो हमारी एज आएगी वो एक्सटिंक्शन की एज आ सकती है और उसको हम एंथ्रोपोसीन कहते हैं। क्या कह सकते हैं? एंथ्रोपोसीन, क्योंकि यहाँ पे anthropogenic activities are too much dominant so that they can even lead to the extinction of many many species. तो ये हमारे लिए एक चिंता का विषय है। सो, हमारा बिहेवियर कैसा होना चाहिए? हमारा बिहेवियर एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना चाहिए और मोदी जी ने उसके लिए कौन सा सूत्र दिया है? Life, live for environment, right. उसके बारे में भी चेक कर लेना। फिर दूसरा जो करंट अफेयर है, जो आज का हमारा लास्ट करंट अफेयर है, इट इज अबाउट स्पेशिएशन। मतलब ऐसा है कि prolonged geographical separation drive new species. अब जो भी ज्योग्राफिकल लोकेशंस आपकी अलग-अलग हो जाती है, जैसे कि एक व्हेल है, व्हेल अब रह रही है ए जगह पे, फिर जाके उसमें से आप 50 व्हेल को अलग कर दीजिए, उसको एक्स जगह पे भेज दीजिए, 50 व्हेल को अलग कर दीजिए, उसको वाई जगह पे भेज दीजिए, तो फिर एक्स एंड वाई के बीच में अब अलग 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 यहाँ से स्पीसीज इवॉल्व होना चालू हो जाएगा। पहले सब स्पीसीज बनेंगे, फिर धीरे धीरे इवोल्यूशन क्या करेगी कि पूरे उनका जो जीन है ना वो एडिट हो जाएगा थ्रू द नेचुरल प्रोसेस, और हमें कुछ सी प्रकार के स्पीसीज मिलेंगे। यहाँ पे भी सेम होगा, धीरे धीरे आगे जाओगे तो यहाँ पे कुछ डी प्रकार के स्पीसीज मिलेंगे। तो उनका ऐसा कहना है कि new species often arises not because of the pressure from the different environment, मतलब एबायोटिक एंड बायोटिक फैक्टर जो अभी हमने देखा ना, एबायोटिक एंड बायोटिक फैक्टर के जो स्ट्रेसेस है उसकी वजह से नए स्पीसीज नहीं बनते, बट वो स्पीसीज इसलिए बनते हैं क्योंकि उनका थाउजेंड्स ऑफ ईयर के लिए उनको ज्योग्राफिकल सेपरेशन कर दिया जाए। जब ज्योग्राफिकल सेपरेशन कर दोगे आप तो फिर जाके उनकी जो जीन है वो धीरे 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 अलग होती जाएगी और वो इंटरब्रीडिंग इनब्रीडिंग होती जाएगी, उनके एनवायरनमेंट के प्रति वो सेटल होते जाएँगे और फिर उनका पूरा जो जीन है वो प्रोफाइल अपने एंसेस्टर से एकदम से अलग हो जाएगा। And this is how new species will emerge. Okay, right, I hope आपको इसके बारे में भी पता चला होगा। So that's it from today's lecture. I hope ये आपको Video पसंद आया होगा। Please share, subscribe and like this video, और जितना हो सके उतना स्प्रेड कीजिए, और जो भी आपके सजेशन हो please be free and feel free to write it down in a section, comment section. Thank you very much.
Welcome back guys. आज हम बात करेंगे संडे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में, जो 25 तारीख का The Hindu है। तो उसका ये जो साइंस का पेज है कुछ इस तरह से है, प्लीज़ वॉच इट केयरफुली। यही न्यूज़ को हम जूम इन करेंगे और उसके साथ साथ दो दूसरे न्यूज़ है जो मुझे लगे कि अच्छे हैं हमारे लिए, तो उसके ऊपर भी फोकस करेंगे। तो सबसे पहले न्यूज़ है, it is about scientist freezing Great Barrier Reef to protect it. अब उसका जो प्रोटेक्शन है या रेस्टोरेशन है उसके बारे में ये पूरी न्यूज़ है। तो उसमें ऐसा कहा गया है कि साइंटिस्ट ने कुछ लार्वा को पकड़ के लैब के अंदर फ्रीज किया है एट क्रायो टेम्परेचर पे। कितने टेम्परेचर पे? क्रायो टेम्परेचर पे, राइट। तो उसके बारे में चलिए डिटेल में देखते हैं। और उसके पहले हमने 4 दिसंबर को
एक करंट अफेयर का Video बनाया था Sunday science and technology के बारे में, जिसमें हमने ब्लैक कोरल के बारे में बात करी थी। So please watch it, and अगर आपको वो Video नहीं कहीं पे दिख रहा तो that would be the first link in the description below, so please watch that, और वो आपके M C Q लिए, M C Q के लिए ज़्यादा काम में आएगा। नाउ यहाँ पे ये जो नई मेथड है उसमें ऐसा है कि जो कोरल लार्वा है ना, what are coral larva? तो कोरल लार्वा ऐसा होता है कि जब कोरल का एग और स्पर्म ज्वाइन हो जाता है तो फिर जाके जो बनता है उसको कोरल लार्वा कहते हैं, जो थोड़े टाइम के लिए ओशन के अंदर फ्लोट करता रहता है, फिर धीरे धीरे आफ्टर सर्टन वीक्स वो ओशन फ्लोर के अंदर चिपक जाता है और फिर वहाँ से पूरा कोरल का ब्लॉक बनता है। तो पहले कोरल का ब्लॉक बनेगा, फिर ब्लॉक से कोरल की कुछ कॉलोनी बनेगी, और फिर आगे जाके अगर कॉलोनी और ज़्यादा एक्सपांड हो रही है तो फिर जाके आगे हमें रीफ मिलेगी। तो इस हिसाब से पूरा कोरल का फॉर्मेशन होता है। तो you should be careful about it, क्योंकि G P S, uh, U P S C coral के बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछती ही रहती है, हर एक नहीं तो दूसरे ईयर क्वेश्चंस आते रहते हैं, राइट। और जो कोरल के ऊपर जो प्रेजेंट थ्रेट है वो सबसे बड़ा थ्रेट जो है वो है टेम्परेचर चेंजेस का, और टेम्परेचर चेंजेस की वजह से कोरल में क्या हो रहा है, ब्लीचिंग हो रही है। तो the Great Barrier Reef has suffered at least four bleaching event in last seven years, और उसमें जो फर्स्ट जो ब्लीचिंग हुआ था वो हुआ था ला नीना की वजह से। ना ला नीना के बारे में आपको पता होगा कि वो ठंडा टेम्परेचर लेके आती है, और उसके सामने दूसरा फिनोमेना है उसको कहा जाता है एल नीनियो। जो एल नीनियो है वो हॉट टेम्परेचर ले आता है या तो फिर वार्मर टेम्परेचर ले आता है। तो एल नीनियो ला नीनिया का इंडियन रेनफॉल के ऊपर क्या इम्पैक्ट है वो भी आपको पता होना चाहिए, राइट। अगर वो पता नहीं है तो प्लीज़ रीड अबाउट इट, और अगर पता है तो write it down in a comment section. We would be much happy and we would appreciate it. Now तो ये ला नीनिया और एल नीनियो की वजह से जो हुआ वो हुआ कोरल का ब्लीचिंग हुआ। क्या हुआ? ब्लीचिंग। और ब्लीचिंग सभी को पता होगा कि ब्लीचिंग में क्या होता है कि जो अपर लेयर होता है वो पूरा पूरा वॉश अवे हो जाता है या तो डिस्ट्रॉय हो जाता है। बट कोरल का ब्लीचिंग कुछ अलग है। कोरल के अंदर दो चीज़ रहती है, एक होता है पॉलिप, राइट, साथ में होता है जूजेंथेली। और जो जूजेंथेली है वो एक आल्गी है जो कोरल को क्या देता है, कलरेशन देता है। जब जूजेंथेली कोरल को कलरेशन देगा और कोरल जब स्ट्रेस में आता है तब जाके कोरल ये जो पॉलिप होता है वो जूजेंथेली को रिपेल कर देता है, मतलब उसको अपनी कॉलोनी से निकाल देता है। जब ये जूजेंथेली निकल जाएगा तो उसके साथ आया हुआ जितना भी कलर है वो भी निकल जाएगा। तो इसको हम डीकलरेशन ऑफ कोरल भी कह सकते हैं या तो फिर उसको कोरल का ब्लीचिंग कहते हैं। And coral bleaching is not exactly the death, but ये हमारे लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन की कि अब जाके हमें कोरल को बचाना पड़ेगा। अगर अब जाके हमने कोई भी एक्शन नहीं लिया तो फिर कोरल का डेथ हो जाएगी, और कोरल की डेथ होने के बाद हम उसको रिवाइव नहीं कर पाएँगे। जब तक ब्लीचिंग है तब तक हम उसको रिवाइव कर पाएँगे, जब ब्लीचिंग ख़त्म हो जाएगा, वो कोरल ख़त्म हो जाएगी, तब जाके हम उसको रिवाइव नहीं कर पाएंगे। और इसको बचाने के लिए ये जो प्रोटेक्टिव मेजर्स है उसके लिए उन्होंने यूज़ की है टेक्नोलॉजी, उसका नाम है क्रायोमैश। कौन सी टेक्नोलॉजी? क्रायोमैश टेक्नोलॉजी यूज़ की है, जो लैब के अंदर इस तरह से यूज़ किया है कि उसका जो टेम्परेचर है वो 196 डिग्री माइनस पे रखा जाता है। जब hundred and mine-, hundred and ninety six degree minus पे हम रखेंगे तब जाके कोरल के ऊपर आने वाली जो भी आपत्ति है वो वगैरह स्टॉप हो जाएगी, कोरल की खुद की बायोलॉजी वहाँ पे पॉज हो जाएगी और कोरल जो है वो डॉर्मेंट सिचुएशन में चली जाएगी, ताकि उसके ऊपर जो भी दिक्कतें आ रही है वो ना आए। और ये लैब ट्रायल के हिसाब से हमने कोरल का जो रेस्टोरेशन है बहुत ही फास्ट किया है, राइट। तो अभी फ़िलहाल ये जो भी टेक्नोलॉजी है वो अपने नासन स्टेज पे है, तो देखते हैं अब आगे जाते जाते हमें कितनी सक्सेस मिलती है। पहले हमने ये क्रायोमैश का उपयोग किया था सबसे पहले, बट वहाँ पे हम सक्सेसफुल नहीं रहे थे। अब दूसरी बार हम उपयोग कर रहे हैं, let's see उसमें क्या होता है। इसके पहले हमने क्रायोमैश का यूज़ किया था, बट वो जो है वो हमने हवाईयन कोरल के ऊपर किया था, और फिलहाल जो हम कर रहे हैं वो ग्रेट बैरियर रीफ के ऊपर कर रहे हैं। नाउ हवाईयन पे जब हमने किया था तो वहाँ पे हमारा ट्रायल फेल गया था, but right now even AIIMS के जो भी साइंटिस्ट है वो भी इसके साथ जुड़े हैं, उसके अलोंग जो भी बैरियर रीफ के दूसरे फाउंडेशन मेंबर्स है वो भी उसके साथ जुड़े हैं। तो अब हम ट्राई कर रहे हैं कि ये जो ट्रायल हो हमारा सक्सेसफुल जाए, और ट्रायल अगर सक्सेसफुल हो गया तो then we can do really good restoration for the coral. और कोरल को अगर हमने बचा लिया तो हम काफ़ी ज़्यादा ओशनिक बायोडाइवर्सिटी को बचाएंगे, राइट। तो ये जो पूरा करंट अफेयर्स है हमें कितनी चीज़ें पता चली, तो सबसे पहली चीज़ हमें पता चली कि there is something called coral larva. Second चीज़ हमें पता चली कि एल नीनियो या तो फिर ला नीनिया का इम्पैक्ट होता है कोरल के ऊपर। तीसरी चीज़ हमें पता चली कि कोरल का ब्लीचिंग हो रहा है। चौथी चीज़ हमें पता चली कि कोरल को रिस्टोर भी कर सकते हैं हम, और जो रिस्टोरेशन के लिए अभी कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं हम, क्रायोमैश यूज़ कर रहे हैं, राइट। एक बार फेल हुआ था बट अब वी आर ट्राइंग कि अब जाके वो फेल ना हो जाए। तो ऐसी चीज़ें के बारे में हमें ये करंट अफेयर से पता चलता है। Okay, I hope you like it. Now जो हमारा सेकंड करंट अफेयर है, it is about nutrient supplements and their link with the smartness. जो चिल्ड्रन है वो उसको हम स्मार्टनेस किस हिसाब से मेजर करते हैं, तो जनरली उनकी स्मार्टनेस जो है हम आईक्यू के हिसाब से मेजर करते हैं। और आईक्यू जो है उसका ना, उसका जो फुल फॉर्म है that is intelligent quotient. Now IQ उसका सीधा ही रिलेशन किसके साथ है, to think with the reason, right. अब रैशनल थिंकिंग आपका है कि नहीं उसके साथ सीधा उसका रिलेशन है। नाउ ऐसा कहा गया है कि certain scientist have found out that अगर उनकी न्यूट्रिशन कैपेसिटी बहुत ही ख़राब रहती है या तो फिर न्यूट्रिशन अगर पुअर रहता है तो फिर उनका जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है which has directly link with the intelligent quotient which will fall down. और अगर हमने अच्छे से न्यूट्रिशन को, अ, काउंटर किया तो फिर ये जो स्मार्टनेस है वो धीरे-धीरे बढ़ सकती है।
और यहाँ पे स्मार्टनेस में दिक्कत क्या है कि अभी फ़िलहाल जो भी हमारी पॉलिसी है, policies are all about malnutrition which cover only two thing. तो एक चीज़ वो कवर करते हैं, उसका नाम है stunting, which is low height for age, और दूसरा है wasting, which is low weight for height. ये दो ही हम माल न्यूट्रिशन के ऊपर फोकस करते हैं। But what about lower capacity development? वो भी एक तो माल न्यूट्रिशन ही है, क्योंकि उसका सीधा रिलेशन किसके साथ है? न्यूट्रिशन के साथ है। सो राइट नाउ ऐसी चीज़ है कि अगर हमने न्यूट्रिशन को अर्ली, अगर हमने उसको टारगेट कर लिया तो फिर वो आगे जाके यूथ के लिए बहुत अच्छा होगा। और अगर गलती से भी उसके ऊपर थोड़ा ध्यान नहीं रहा और लैकिंग आ गई तो माइट पॉसिबल कि इंडिविजुअल्स जो की कैपेसिटी है वो कैपेसिटी काफ़ी कम हो जाए, और अगर कैपेसिटी कम हो जाएगी तो हमारे जो नेशनल जीडीपी है उसके ऊपर सीधी इम्पैक्ट देखने मिलेगी। और ये जो मेजर न्यूट्रिएंट्स है या माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है वो कौन से कौन से है? तो एक है आयरन, दूसरा आयोडीन, फिर विटामिन बी और उसके साथ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी है। तो वो सारे nutrients are very very much necessary for the development of the brain, और उसके ऊपर हम प्रॉपरली ध्यान नहीं दे रहे। फिलहाल जो भी हमारा ध्यान है या तो फिर हमारा लो हाइट या लो वेट के ऊपर ध्यान है, but we are not focusing about the hidden hunger. Now it is a part of a hidden hunger. And आपको पता होगा कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के अंदर हिडन हंगर आती है, और वो हिडन हंगर क्या है? तो hidden hunger is the deficiency of nutrients in certain individual. हम जो यहाँ पे बात कर रहे हैं वो सिर्फ हम वेट के बारे में बात करें या हाइट के बारे में बात करें, but we are ignoring the most important part, that is our brain. So brain development is very much necessary for any kind of individual's growth and that should be catered. अगर वो हमने ध्यान से नहीं दिया तो फिर जो इंडिया का यूथ है, यूथ पूरा हमारा लायबिलिटी बन जाएगा। और हमें यूथ को क्या बनाना है? हमें यूथ को एसेट बनाना है। और क्यों हमें एसेट बनाना है? Because by the year 2041 economic survey 2017 का ऐसा कहना था कि India will reach the peak of demographic dividend, right? तो पीक ऑफ डेमोग्राफिक डिविडेंड वहाँ पे हमें अगर रिप ऑफ करना है तो we should ensure the youth development. तो जो यूथ हमारा है वो हमारे लिए एसेट बनना चाहिए, लायबिलिटी नहीं बनना चाहिए, राइट? तो मैसेज इज क्लियर कि पॉलिटी जो हमारी अभी फिलहाल चल रही है वो पॉलिटी के अंदर we have to focus upon the cognitive development, right? अगर हमने कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया तो we can create certain capital, अगर नहीं किया तो there will be liability, liabilities only, right? तो ये हमारा आज का दूसरा करंट अफेयर था।
उसके बाद हमारा जो थर्ड करंट अफेयर आता है, it is about diabetes and intermittent fasting. Now intermittent fasting के बारे में आपको पता होगा कि एक टाइम पे अगर आपने खा लिया है तो फिर then certain hours के लिए आप नहीं खाते, एंड उसके बाद बॉडी को थोड़ा रीसेट करने के लिए टाइम देते हो, डाइजेस्ट करने के लिए टाइम देते हो, then you start eating. तो ये इंटरमिटेंट फास्टिंग हो गया। जनरली हम इंटरमिटेंट फास्टिंग कैसे करते हैं कि शाम को छः सात बजे बाय the time of सूर्यास्त हम खा लेते हैं और फिर सीधा ही दस ग्यारह बजे सुबह, दूसरे दिन सुबह दस ग्यारह बजे खाएँगे जब सनराइज अच्छे से हो जाता है। तो बीच का ये जो पंद्रह सोलह घंटे का जो ये फास्टिंग है उसको कहा जाता है इंटरमिटेंट फास्टिंग। अब यही चीज़ डायबिटीज़ के लिए हमने ट्रायल किया था। डायबिटीज़ में कैसा रहा कि a small trial has been done और उसमें ऐसा कहा गया कि ये जो कैलोरी रिस्ट्रिक्टेड जो डाइट है उसकी वजह से टाइप टू डायबिटीज़ कंट्रोल में आया है एंड नियरली उसका रेमिशन फिफ्टी परसेंट हो गया है। Now the question comes, what is type one diabetes and type two diabetes? तो टाइप वन डायबिटीज़ जो है वो जेनेटिक होता है। जेनेटिक होना मतलब कि it gives us certain kind of symptoms early in the life. मतलब आपको पंद्रह साल, दस साल, बारह साल, सोलह साल में पता चल जाएगा कि आपका ब्लड शुगर जो है वो बहुत ही हाई है, आपकी बॉडी नेचुरली इंसुलिन नहीं बना रही है। और उसके सामने दूसरा आता है टाइप टू डायबिटीज जो लाइफस्टाइल रिलेटेड है कि आपकी लाइफस्टाइल में शुगर का इंटेक बहुत ही हाई है, बट शुगर एब्जॉर्प्शन या तो फिर शुगर कंजम्पशन का रेशियो बहुत ही कम है, because आपका जो जीवन है बहुत ही ईजी हो गया है, सामान्य हो गया है, आसान हो गया है। कोई भी प्रकार की आप एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते, ना ही रनिंग करते हैं, तो जो स्वेटिंग हमारा होना चाहिए, जो बॉडीली शुगर यूज होनी चाहिए, वो यूज नहीं हो रही है। एंड that's why क्या हो रहा है कि टाइप टू प्रकार का डायबिटीज बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। अब ये टाइप टू प्रकार का डायबिटीज जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ज़्यादा हमारी जो इम्यून सिस्टम है वो ख़राब होती जाएगी, हमारे अंदर के ऑर्गन है वो धीरे धीरे फेल हो सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें तकलीफ में आ सकती है। So we should be careful about it. और इंडिया तो अभी फ़िलहाल डायबिटीज़ कैपिटल भी बन रहा है, and you must be knowing कि गुजरात जो है वो भी डायबिटीज़ में भी सबसे आगे है, डेवलपमेंट में आगे हो या हो ना ना हो या ना हो, बट हम डायबिटीज़ में तो ज़रूर ही आगे हैं। So that should be, we have to look for it ना। जितने भी ये पार्टिसिपेंट थे उन्होंने क्या किया कि सारे ड्रग्स को बंद कर दिया, जो भी वो दवाई वगैरह ले रहे थे वो सारा बंद कर दिया, और फिर ये जो इंटरमिटेंट फास्टिंग है वो उन्होंने अप्लाई किया। जब इंटरमिटेंट फास्टिंग अप्लाई किया तो you won't believe कि जो टाइप टू डायबिटीज़ है उसमें बहुत ही ज़्यादा कमी दिखाई दी, और एटलीस्ट वो एक एक साल तक उन्होंने दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी जब तक उन्होंने ट्रायल चालू रखा। तो बट हमें पता है यार, हम इंसान हैं, at the end of the day हमें भी मज़ा आ जाता है खाने के लिए, और कोई कोई लोग तो खाने के लिए ही जीते हैं, तो फिर तो टाइप टू डायबिटीज़ इनएविटेबल है। तो क्या करेंगे, बस कुछ नहीं, दवाई लेते जाओ और फिर मज़े करते जाओ। तो ये पूरा इंटरमिटेंट फास्टिंग के ऊपर था। So intermittent fasting has direct relation with the type two diabetes and its control. So ये जो हमारा ये पूरा है वो हेल्थ के ऊपर था, उसमें से कोई एमसीक्यू मुझे नहीं लग रहा कि कोई निकल सके, अगर निकल भी जाए तो छोटा मोटा एमसीक्यू होगा that you would be easily deal with it.
उसके बाद जो थर्ड हमारा करंट अफेयर है, इट इज अबाउट स्ट्रेप्टोकोकस। अब जो स्ट्रेप्टोकोकस है वो उसको जी ए एस भी कहा जाता है, मतलब ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकस। अब ये जो है वो एक बैक्टीरिया से फैलता है, राइट, उसको ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकस कहते हैं, वो बैक्टीरिया से फैलता है। अब उसने क्या किया है, तो फिलहाल सर्टेन चिल्ड्रन की डेथ में रिजल्टेंट आया है। और वो शुरू कैसे हुआ, तो उसका सबसे पहला जो सिम्टम्स है दैट इज माइल्ड सोर, और फिर जाके फीवर वगैरह भी आता है। और अगर हमने ध्यान नहीं दिया तो माइट पॉसिबल कि it can lead to serious conditions like meningitis, और मेनिंजाइटिस के बाद डेथ भी हो सकती है। तो यहाँ पे लॉकडाउन से ऐसा हुआ कि चिल्ड्रंस आर बीइंग प्रोटेक्टेड, बट अब धीरे-धीरे कैसा हुआ कि अब वापस से हमारा जो स्ट्रेप ए प्रकार का जो बैक्टीरिया है वो रिसर्फेस होना चालू हुआ है, एंड धीरे-धीरे वो हमारे स्टूडेंट्स को या चिल्ड्रन को अफेक्ट कर रहा है। And recently at least it has killed over a dozen of students. तो ये भी हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो यहाँ से हमारा क्या एमसीक्यू निकल सकता है, जो ये ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकस है वो किससे फैलता है? ए वायरस से, बी बैक्टीरिया से, C both and D neither one nor two. तो इस प्रकार के एमसीक्यू इसमें से निकल सकते हैं। तो हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी का करंट अफेयर इस संडे का यहीं पे ख़त्म होता है। I hope you like the video, I hope you like the content. और हमारा यही प्रयास है कि हम बेहतर से बेहतर कंटेंट आपको प्रोवाइड करते जाए, बेहतर से बेहतर आपके साथ शेयर करते जाए। So please like the video, subscribe our YouTube channel, और फिलहाल जो हम ग्रो कर रहे हैं उसमें हमें मदद कीजिए। हम आपको भी कंटेंट प्रोवाइड करेंगे, आप हमारा वर्ड ऑफ माउथ से स्प्रेड कीजिए कि यस कि DICS is providing certain good content. और जो भी आपको सजेशन है please write it down in the comment section, we will appreciate it. And that being said, adios, bye bye, good day, hope to see you next time. चलो, सी यू ऑल.